Welcome back to my channel viewers. आप लोगों की DATE SHEET आ गई है, डीएलएड वालों की DATE SHEET आ गई है, U.P.D.EL.ED DATESHEET आ गई है, जिनके भी बैक पेपर है उनकी उनकी भी आ गई है, बाकी सभी की आ गई है। तो ये ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर की है। ये आपकी जो DATE SHEET आपको दिख रही है ये आपके फर्स्ट सेमेस्टर की है, जो कि आपका थर्टी थर्टी अक्टूबर में पेपर स्टार्ट हो जाएगा। तीन दिन चलता है, थर्टी, थर्टी वन अक्टूबर और फर्स्ट नवंबर। तो पहले दिन आपके दो पेपर होंगे। थर्टी तारीख को आपका कौन सा होगा? थर्टी तारीख को आपका बाल विकास होगा और आपका शिक्षण अधिगम के सिद्धांत यानी कि एजुकेशन वन और एजुकेशन जो सेकंड है, टू है, वो आपका थर्टी तारीख को होगा, जो कि टाइमिंग यहाँ पे दी है। देखिए दस से बारह आपका चलेगा बाल विकास का और दो से चार जो है वो आपका होगा शिक्षा अधिगम के सिद्धांत। तो ये दोनों पेपर जो है वो आपका थर्टी तारीख को होगा और थर्टी वन को आपका विज्ञान होगा, गणित होगा और सामाजिक अध्ययन। ये तीनों सब्जेक्ट के पेपर आपके थर्टी वन तारीख को होंगे, जिसकी टाइमिंग दी है, जो कि एक एक घंटे का पेपर है। आ, लेकिन जो सामाजिक अध्ययन होता है वो दो घंटे का है। देखिए टाइमिंग यहाँ पे दी है। विज्ञान यानी कि साइंस का पेपर जो है वो आपका दस से ग्यारह होगा, गणित का पेपर आपका बारह से एक होगा और जो सामाजिक अध्ययन है उसका पेपर दो से चार होगा, यानी कि दो घंटे का पेपर होता है। तो एक थर्टी वन तारीख को आपके तीनों पेपर होंगे और एक तारीख को आपका हिंदी होगा, उर्दू और संस्कृत। जिन्होंने संस्कृत ली है उनके उनका संस्कृत का पेपर होगा, जिन्होंने उर्दू ली है उनका उर्दू का पेपर होगा और कंप्यूटर होगा। ये तीनों पेपर आपके एक तारीख को होंगे। टाइमिंग यहाँ पे देखिए दी है। हिंदी की टाइमिंग दस से ग्यारह, उर्दू की टाइमिंग बारह से एक और कंप्यूटर की टाइमिंग दो से तीन। तो ये तीनों पेपर क्या है, ये तीनों पेपर आपके एक एक घंटे के हैं। तो अब अब हम लोग देखेंगे जो सेकेंड सेमेस्टर की आई है DATE SHEET, उसको भी देखते हैं। ये रही आपकी सेकेंड सेमेस्टर की DATE SHEET. जिनका भी सेकेंड सेमेस्टर है उनके लिए ये DATE SHEET आई है। उनका एग्ज़ाम पाँच तारीख को स्टार्ट होगा, पाँच नवंबर को स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए पाँच नवंबर को उनके दो पेपर हैं, वर्तमान भार वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा पहला पेपर और सेकंड जो पेपर है उसी दिन पाँच तारीख को वो है प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास। ये दोनों पेपर होंगे आपके थर्ड पाँच तारीख को। टाइमिंग यहाँ पे देखिए दी है दस से बारह और दो से चार। ये दोनों पेपर दो दो घंटे के होते हैं। उसके बाद छः तारीख को जो पेपर है वो तीन पेपर आपके पढ़ेंगे। छः तारीख को आपका विज्ञान होगा, गणित होगा और सामाजिक अध्ययन होगा, जिसमें जो विज्ञान है और गणित है वो एक ही घंटे का पेपर है और जो सामाजिक अध्ययन है वो दो घंटे का पेपर है। विज्ञान आपका दस से ग्यारह टाइमिंग दी है और गणित की बारह से एक और जो सामाजिक अध्ययन है वो दो से चार है। उसके बाद आपका जो सात तारीख को पेपर पड़ेगा वो दो वो दो पेपर होंगे, हिंदी और इंग्लिश का पेपर होगा, जिसकी टाइमिंग क्या दी है दस से ग्यारह और बारह से एक। अब हम लोग देखते हैं थर्ड सेमेस्टर की जो DATE SHEET आई है।
ये रही आपकी थर्ड सेमेस्टर की DATE SHEET, जिनका भी थर्ड सेमेस्टर है उनके लिए है ये। उनका पेपर स्टार्ट होगा दो तारीख से, यानी कि दो नवंबर से स्टार्ट होगा। दो नवंबर को दो पेपर पढ़ेंगे। पहला है शैक पहला है शैक्षिक मूल्यांकन की क्रियात्मक शोध एवं नवाचार, ये पढ़ेगा। और सेकंड जो उसी दिन पेपर है वो है समावेशी शिक्षा। तो ये दोनों पेपर आपके दो तारीख को होंगे, जो कि टाइमिंग यहाँ पे उसकी भी दी है दस से बारह और दो से चार। ये दोनों पेपर आपके दो दो घंटे के हैं। उसके बाद तीन तारीख को होगा विज्ञान का, गणित का और सामाजिक अध्ययन। ये तीनों पेपर आपके तीन तारीख को होंगे, जिसकी टाइमिंग यहाँ पे दी है दस से ग्यारह आपका विज्ञान होगा, गणित का बारह से एक होगा और दो से चार सामाजिक अध्ययन, क्योंकि दो घंटे का होता है सामाजिक अध्ययन इसलिए। उसके बाद चार तारीख को हिंदी की है, उर्दू है, जिन्होंने उर्दू ली, जिन्होंने उर्दू लिए वो उर्दू का देंगे, जिन्होंने संस्कृत लिए वो संस्कृत का देंगे और कंप्यूटर। ये तीनों पेपर आपके चार तारीख को होंगे, जिसकी टाइमिंग यहाँ पे देखिए दी है दस से ग्यारह आपका हिंदी होगा, बारह से एक आपका उर्दू या संस्कृत होगा और दो से तीन आपका क्या होगा, कंप्यूटर होगा, क्योंकि ये एक घंटे का पेपर होते हैं। ये तीनों पेपर एक एक घंटे के हैं इसलिए। तो ये हम लोगों ने देखी अभी तीसरे सेमेस्टर की DATE SHEET. अब हम लोग फोर्थ सेमेस्टर की DATE SHEET देखेंगे। ओके, ये रही आपकी फोर्थ सेमेस्टर की DATE SHEET. फोर्थ सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम है वो आपका नाइन नवंबर से स्टार्ट होगा और ग्यारह नवंबर को एंड हो जाएगा। तो नाइन नवंबर को दो पेपर पढ़ेंगे। पहला जो पेपर है आपका वो है आरंभिक स्तर पर भाषा एवं गणित के पठन लेखन क्षमता का विकास, और ये आपका पेपर जो है वो दस से बारह चलेगा क्योंकि दो घंटे का होता है। और फिर दो से चार जो है वो आपका शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन, ये आपका जो है ये आपका दो से चार इसकी टाइमिंग दी है। ये दोनों पेपर आपके नौ तारीख को होंगे और दस तारीख को आपका होगा विज्ञान का, गणित का और सामाजिक अध्ययन। ये तीनों पेपर आपके दस तारीख के होंगे, दस तारीख को होगा होंगे, जिसकी टाइमिंग यहाँ पे दी है। विज्ञान की है दस से ग्यारह और बारह से एक है गणित और सामाजिक अध्ययन दो से चार। उसके बाद आपका जो ग्यारह को पेपर है वो तीन पेपर हैं, हिंदी, इंग्लिश और शांति शिक्षा एवं सतत विकास। ये तीनों पेपर जो आपके हैं ये ग्यारह तारीख को होंगे, जिसकी टाइमिंग यहाँ पे दी है दस से ग्यारह हिंदी एक घंटे का पेपर होता है, इंग्लिश का भी बारह से एक क्योंकि ये भी एक घंटे का पेपर होता है। शांति शिक्षा एवं सतत विकास इसका भी एक, ये भी पेपर एक ही घंटे का होता है जो कि दो से तीन होगा। तो इस तरह से चारों सेमेस्टर।